तस्वीरे पूरे दुनिया में तबाही ला सकती हैं ये तस्वीरे पूरे दुनिया को डरा सकती हैं क्योंकि दुनिया के दो सबसे बड़े नेताओं की मुलाखाद हो चुकी है एक जो दुनिया का सबसे खुंखार तानशा बनकर उबरा और दूसरा जो दुनिया में सबसे ताकतवर राश्चुपती बनकर उबरा है उन दो बड़े नेताओं की मुलाखाद आज हो रही है अमेरिका में इन तस्वीरों का सबसे बड़ा सर पड़ रहा है अमेरिका इन तस्वीरों को देखकर देहल उठा है क्योंकि किम जॉंगुन और विलादमीर पुतिन की महा मुलाखाद इस समय कोरिया में हो रही है रूसी राश्रुपती विलादमीर पुतिन देर रात उत्तर कोरिया पहुँच चुके हैं 24 साल के बाद पुतिन उत्तर कोरिया की यात्रा कर रहे हैं इस बीच पुतिन की तरह से बयान भी सामने आया पुतिन इस पष्ट कहा कि दोनों देश अमेरिका के साथ बढ़ते टकराफ के मद्दे नज़र प्रतिबंदों से निपटने के लिए मिलकर काम करना चाहते हैं ये मुलाकात ऐसे वक्त पर हो रही है जब दुनिया में तनाव गहरा रहा है रूसी राश्ट्रपती विलादमीर पुतिन चोथे बार राश्ट्रपती बनने के साथ ही सबसे पहले चीन पहुचे थे चीन पहुंचने के साथ हे नोंने जिंग पिंग के साथ मुलाकात की और अपने दूसरे दौरे में विलादमेर पुतिन ने उत्तर कोरिया को चुना उत्तर कोरिया में अपने काफिले के साथ पुत्तिन पहुँच चुके हैं और यहाँ पर पूरा लाव लशकर लेकर वो लगातार उन फैसलों की तरफ बढ़ते चले जा रही हैं जो आज इस धर्ती से लिये जा नहीं है विलादमिर पुत्तिन किम जोंगुन के साथ मिलकर अमेरिका के खिलाब रणनीती तैयार करेंगे इस बीच उत्तर कोरिया की राजधानी प्योंग यांग में सडकों को पुत्तिन की तस्वीरों से पाट दिया गया है हर जगा रूसी छंडे नजर आ रहे हैं दोनों देशों के बीच कई समझोते भी होने वाले हैं जिने लेकर पूरी दुनिया में जबरतस बवाल मत सकता है पिछले चौबेस सालों में उत्तर कोरिया की अपनी पहली यात्रा पर जानी के दोरान विलादमिर पुत्तिन काफी उत्साहित नजर आए प्लेन से उतरते ही किम जौंग उनके सामने खड़े होकर जिस तरीके की तस्वीर सामने आई उसे देख पूरी दुनिया चिंता में हैं अमेरिका टेंशन में हैं त्योंकि अब दोनों नेता बड़ी दोस्ती निभाने के मूड में नजर आ रहे हैं और अमेरिका की गेराबंदी करने की तैयारी में हैं व्यूरर रिपोर्ट भारत अग करने की तैयारी में हैं